नमस्कार, स्वागत है आपका Aj classes में और मैं जय सिंह आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा चैप्टर है वो इंडियन ज्योग्राफी है। इससे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कि हमारी तैयारी कैसी चल रही है। पहला क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय निम्नलिखित में से किस स्थानों से लिया जाता है? इलाहाबाद, दिल्ली, मुंबई या मध्य प्रदेश? तो इसका राइट आंसर है इलाहाबाद। इसका नया नाम प्रयागराज है, तो ऑप्शन में प्रयागराज ही आएगा जहाँ तक है। तो प्रयागराज के नैनी से लिया जाता है, ये आप याद रखना है कि नैनी से लिया जाता है। अच्छा, ये मानक समय होता क्या है ये हम आपको बता दें। मानक समय से मतलब जो भारत का समय का निर्धारण होता है कि यहाँ कितने बज रहे हैं। जैसे अन्य देशों में कुछ और होता है और अन्य देशों में कुछ और होता है, तो वो कहाँ से निर्धारित होता है? तो एक रेखा होती है देशांतर, जो साढ़े बयासी डिग्री जो है तो वह भारत से गुजरती है, इसी से जो है तो इसका निर्धारण होता है। और यह कहाँ से गुजरती है? तो मध्य प्रदेश के, मध्य प्रदेश से गुजरती है, उत्तर प्रदेश से गुजरती है और अन्य राज्य से गुजरती है। तो ये इलाहाबाद, जो इलाहाबाद से है वहाँ से लिया जाता है। इसके बारे में हमने वीडियो भी बना दिया है कि समय कैसे निकालते हैं, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है, भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे लंबा है? तमिलनाडु, केरल, गुजरात या उड़ीसा? तो इसका राइट आंसर है गुजरात। गुजरात का जो है तो समुद्री तट सबसे लंबा है। मतलब जो भारत के कई राज्य हैं जो समुद्र की सीमा से लगते हैं, तो जो सबसे ज़्यादा सीमा किस राज्य की लगती है, बात वो हो रहा, समुद्री तट सबसे ज़्यादा मतलब समुद्र से सबसे ज़्यादा सीमा, तो वो गुजरात की है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं, निम्नलिखित अक्षांशों में कौन भारत से गुजरती है? ठीक ना, मकर रेखा, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो है वह है कर्क रेखा। कर्क रेखा भारत से गुजरती है। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन दो तरह के पूछे जा सकते हैं। यहाँ पे यह भी पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सी रेखा भारत से गुजरती है, लेकिन यहाँ पे अक्षांश पूछा जा रहा है तो अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा दो प्रकार की होती है, ठीक ना। तो अक्षांश रेखा केवल भारत से जो गुजरती है वह कर्क रेखा है, मकर रेखा और भूमध्य रेखा नहीं गुजरती, तो ये आपको याद रखना है। और अक्षांश और देशांतर से जो आपको जानना है अगर उसके बारे में पूरी तरह से, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, वहाँ आप आसानी से समझ जाएंगे कि कौन सी रेखा क्या कहलाती है। जो ये अक्षांश की बात हो रही है ये कर्क रेखा, और जो पहला क्वेश्चन में बात हुई थी वह देशांतर रेखा, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, किस राज्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा तीन देशों से लगती है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा तीन देशों से लगती है, ठीक ना। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, जम्मू कश्मीर, असम, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। तो इसका राइट आंसर जो है वह है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश से जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा तीन देशों से लगती है, तो अरुणाचल प्रदेश, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी नदी दक्षिण गंगा के नाम से जानी जाती है? महानदी, कावेरी नदी, गोदावरी या कृष्णा? तो इसका राइट आंसर है गोदावरी। गोदावरी दक्षिण गंगा के नाम से जानी जाती है और यह दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी भी है, ठीक ना। सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वह गोदावरी है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत के सबसे ताज़े पानी की झील कौन सी है? डल झील, वुलर झील, चिल्का झील या नैनीताल झील? तो इसका जो राइट आंसर है वह है वुलर झील, ठीक, ये इसका राइट आंसर। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि ताज़े पानी के अलावा यदि मीठे पानी की बात हो तो भी इसका राइट आंसर वुलर झील हो। तो यहाँ से दो क्वेश्चन आपके बन जाते हैं, ठीक। और यह कहाँ है? तो यह जम्मू कश्मीर में है, ठीक ना, कहाँ है? जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? मुंबई, चेन्नई, कोलकाता या पुणे? तो इसका राइट आंसर जो है वह होगा मुंबई। मुंबई भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह जो है तो मुंबई, ठीक, मुंबई बंदरगाह। क्वेश्चन नंबर एट है, अनुसूचित जनजातियों की सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? 2011 के अनुसार है, क्योंकि नई जनगणना अभी नहीं हो पाई है, ठीक। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, सिक्किम या असम? तो इसका राइट आंसर होगा मध्य प्रदेश। सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों वाला राज्य मध्य प्रदेश है। क्वेश्चन नंबर नाइन, भागीरथी एवं अलकनंदा नदियां मिलकर गंगा कहाँ कहलाती है? ये पॉइंट आपको याद रखना, गंगा कहाँ कहलाती है, पहले उसका नाम दूसरा रहता है, ठीक। रुद्रप्रयाग, प्रयागराज, देवप्रयाग या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है देवप्रयाग। देवप्रयाग इसका राइट आंसर होगा। यहाँ जो है तो भागीरथी और अलकनंदा जो है इनका संगम होता है और यहीं से यह गंगा कहलाती है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं? आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो हमने जो अभी क्वेश्चन में बताया कि सर्वाधिक तटरेखा किस राज्य की है, गुजरात, तो वही मतलब जो तटरेखा मतलब जो समुद्री से लग रहे हैं, तो वह कितने हैं, वह इसका राइट आंसर होगा नौ। नौ राज्य जो भारत के हैं वह समुद्री तट से लगे हैं, तो नौ राज्य लगे हैं और सर्वाधिक कौन सा है? गुजरात, ठीक, कौन सा है? गुजरात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत भूमि पर सबसे अधिक व्यापक रूप से कौन सी मिट्टी फैली हुई है? लैटेराइट, पर्वतीय, लाल या जलोढ़, ठीक ना। तो इसका राइट आंसर होगा जलोढ़ मिट्टी। कौन सी मिट्टी फैली हुई है? जलोढ़ मिट्टी सबसे ज़्यादा फैली हुई है, ठीक ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, रेगिस्तानों में बादल क्यों नहीं बरसते? निम्न आर्द्रता के कारण, उच्च आर्द्रता के कारण, निम्न ताप के कारण या उच्च ताप के कारण? तो ये दोनों इसका राइट आंसर नहीं है। इसका राइट आंसर है निम्न आर्द्रता के कारण जो है तो रेगिस्तानों में बादल नहीं बरसते हैं। ठीक, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, रबर उत्पादन का की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तीन, चार, पाँच, छः। तो इसका राइट आंसर है चार। रबर उत्पादन की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान चौथे नंबर पर। ठीक, और पहले स्थान पर कौन है? तो थाईलैंड। कौन है? थाईलैंड। ठीक, मैं आपको बता दूं कि एमसीक्यू क्वेश्चन आपको पढ़ना जरूरी है, लेकिन आपको ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप टॉपिक क्लियर करो। यदि आप टॉपिक क्लियर नहीं करते हो तो आपको पेपर निकलना मुश्किल है। ये नहीं कह रहा कि नहीं निकलेगा, लेकिन आपको मुश्किल पड़ सकता है। इसलिए पहले आप टॉपिक ज़रूर क्लियर करो जो जिससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम्स में आते हैं। तो वो टॉपिक्स के लिए आप बुक पढ़ो और वीडियो देखो, पूरा टॉपिक क्लियर करो, उसके बाद आप क्वेश्चन सॉल्व करो तो आपको ज़्यादा आसानी होगी। मैं भी कुछ टॉपिक पर वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, आप उन चैनल को भी सब्सक्राइब करें जो टॉपिक वाइज वीडियो बना रहे हैं। तो टॉपिक टॉपिक जो है तुमको आप कवर करिए, चाहे मैथ का हो या रीजनिंग का हो या अन्य सब्जेक्ट का हो। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तमिलनाडु, असम, महाराष्ट्र या कर्नाटक? तो इसका राइट आंसर जो होगा फोर है कर्नाटक। कर्नाटक कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। कॉफ़ी का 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 यार है, आप इसको आसानी से याद रख सकते हैं। कॉफ़ी की दृष्टि से जो है तो कर्नाटक आगे है, ठीक ना, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारत में खनिज तेल के भंडार, भारत में खनिज तेल के भंडार किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? अवसादी, गोंडवाना, आर्कियन या दक्कन? तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होता है अवसादी। अवसादी, ठीक ना, अवसादी प्रकार की जो चट्टानें हैं इसमें जो है तो भारत का खनिज तेल के भंडार अधिक पाए जाते हैं। अच्छा, ये अवसादी को एक और कहते हैं, आपको ये भी याद रखना है, इसको आपको ऑप्शन ये भी मिल सकता है परतदार, ठीक ना, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, परतदार हो या अवसादी दोनों का एक ही है, ठीक ना। तो खनिज तेल के भंडार अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, कौन सा राज्य लिग्नाइट कोयले का सर्वाधिक उत्पादक है? देखिए कोयले के तीन प्रमुख प्रकार हैं, ठीक ना, एंथ्रेसाइट, बिटुमिन और लिग्नाइट। एक और होता है पीट, ठीक ना, वैसे नॉर्मली आपको तीन ही याद रखना है। तो उसकी दृष्टि से छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा या तमिलनाडु, तो इसका राइट आंसर होगा तमिलनाडु, ठीक ना। लिग्नाइट कोयले का सर्वाधिक, ये बिल्कुल भी आपको भूलना नहीं है, क्योंकि सभी जो अन्य क्वेश्चन हैं जैसे एंथ्रेसाइट कहाँ पर है, ये कंफ्यूजिंग हो सकते हैं, लेकिन यह कंफर्म आपको याद रखना है, लिग्नाइट का सर्वाधिक उत्पादक तमिलनाडु। तो इसको आप कैसे याद रख सकते हैं, बड़ा ना, बड़ा ना और बड़ा ना, ठीक, आप इसको आसानी से याद रख सकते हैं। और हमने टेलीग्राम ग्रुप बना दिया है, आप वहां ज्वाइन कर सकते हैं और आप वहां ग्रुप डिस्कस कर सकते हैं आसानी से किसी भी प्रकार NCL के रिलेटेड, ठीक।
चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। भारत का साइबेरिया किस तेल क्षेत्र को कहते हैं? कलोल, अंकलेश्वर और गंधार या असम। यहाँ पे मंधार लिखा गया है, सॉरी गंधार होगा। तो इसका राइट आंसर जो है वह है अंकलेश्वर, ठीक ना। अंकलेश्वर को जो है तो भारत का साइबेरिया तेल क्षेत्र के लिए कहा जाता है। किसको? अंकलेश्वर को। ये आप याद रखेंगे अंकलेश्वर, ठीक ना। ये कई बार एग्जाम्स में पूछा भी जा चुका है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट्टीन देख लेते हैं। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? भाखड़ा, सरदार सरोवर, हीराकुंड या गांधी सागर? तो इसका राइट आंसर जो होगा वह होगा हीराकुंड। भारत का सबसे लंबा बांध पूछा, सबसे बड़ा नहीं। यहाँ पे क्वेश्चन आप ध्यान से देखना, नहीं वहाँ पे बहुत से लोग कंफ्यूज के कारण क्वेश्चन गलत कर देते हैं कि हमने अचानक देखा तो बोले ये तुमसे बनता है, तो आराम से हीराकुंड, हीराकुंड। अब हीराकुंड की बात आ रही तो आपको ये जानना जरूरी है कि यह किस नदी पर बना है। तो हीराकुंड बांध जो है तो वो बना है महानदी पर। किस नदी पर? महानदी पर। और यह कहाँ है? उड़ीसा। उड़ीसा में हीराकुंड बांध है, ठीक ना। ये आपको बिल्कुल भी, या ये जो भाखड़ा बांध है ये भारत का बड़ा बांध है, ठीक ना। तो ये कहाँ है, इसको भी आप कभी पूछा ये किस नदी पर है, तो यह जो है तो सतलज या सतलुज इसे भी बोलते हैं, तो सतलज नदी पर जो है तो यह बांध है, ठीक, भाखड़ा बांध। अगर आपको बांध से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में इसकी फ़ोटो भी भेज दी है, और अगर आपको लगता है कि इस पर वीडियो बनाना है तो आप कमेंट में रिकमेंड कर सकते हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए, भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग कौन सी है? चेनान नैसारी, पीर पंजाल, टाइक या रोहतांग? तो इसका राइट आंसर होगा चेनानी नैसारी। यह 2017 में तैयार हो गई थी। तो अभी जो क्वेश्चन पूछेगा तो लंबी सड़क सुरंग, तो ये कौन सी होगी? चेनानी नैसारी। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। किस नदी के किनारे नासिक शहर बसा हुआ है? गोदावरी, महानदी, कृष्णा या ताप्ती? तो इसका राइट आंसर होगा गोदावरी। गोदावरी मैंने बताया था कि इसके दो तीन क्वेश्चन आ चुके हैं, पहले भी आ चुका है कि दक्षिण भारत की गंगा किसे कहते हैं, ठीक ना। तो गोदावरी के किनारे नासिक शहर बसा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 21, भारत का अंतिम दक्षिणतम पॉइंट कौन सा है? कन्याकुमारी, नौ डिग्री चैनल, इंदिरा पॉइंट या तमन? तो इसका राइट आंसर होगा इंदिरा पॉइंट। देखिए अब यहाँ पे कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, दक्षिणतम पॉइंट की बात हो रही है, ठीक ना। पॉइंट आपको याद रखना है, पॉइंट। और अगर दक्षिणतम स्थलीय अंतिम भाग पूछा जाए तो कन्याकुमारी होगा, ठीक ना। इसका राइट आंसर फिर कन्याकुमारी। अगर अंतिम बिंदु पूछा जाता है स्थलीय बिंदु तो कन्याकुमारी, और अगर दक्षिणतम पॉइंट आपसे पूछा जाए तो आपको इंदिरा पॉइंट इसको याद बिल्कुल रखना है।
तैयारी अच्छे से करिए, टॉपिक जरूर क्लियर कर लीजिए, क्योंकि तभी आप एग्जाम निकाल पाएंगे। मेहनत करिए, ठीक। क्वेश्चन नंबर 22 है, भारत का कोयला सर्वाधिक किस चट्टानों में पाया जाता है? दक्कन, टर्शियरी, नवजीव या गोंडवाना? तो इसका राइट आंसर होगा गोंडवाना, ठीक ना, यहाँ पे गोंडवाना होगा, तो इसका राइट आंसर होगा गोंडवाना, जो भारत में है। भारत का कोयला सर्वाधिक किस चट्टानों में पाया जाता है? तो गोंडवाना क्रम की चट्टानों में पाया जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 23, भारत की सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा किस राज्य में है? अब अगर आपको कंचनजंगा ऊंची चोटी भी पूछा जाए तो भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो कंचनजंगा आपको लिखना है। अगर कंचनजंगा आपको ऑप्शन में नहीं आता, के टू आता है तो आपको के टू लिखना है, क्योंकि वह अब अभी पीओके में है, इसलिए कंचनजंगा ही पूछा जाता है। तो अगर ऑप्शन में के टू है या फिर स्वतंत्र भारत मतलब वर्तमान स्थिति में पूछता है तो कंचनजंगा होगी, क्योंकि वह भी भारत का हिस्सा है। तो अगर ऑप्शन में कुछ ऐसा नहीं पूछा जाता और के टू ऑप्शन देता है तो आपको के टू ही लिखना है, क्योंकि वह भारत का ही हिस्सा है। तो भारत की सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा किस राज्य में है? जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम या बिहार? तो इसका राइट आंसर है सिक्किम। कंचनजंगा कहाँ है? सिक्किम में। कहाँ है? सिक्किम में, ठीक। Question number 24, Coal India का मुख्यालय कहाँ है? कोलकाता, मुंबई, सिंगरौली या भोपाल? तो इसका राइट आंसर है कोलकाता। कोलकाता में कोल इंडिया का मुख्यालय है, जिसको आप आसानी से याद रखिए, कोल इंडिया कोलकाता, ठीक ना, ये दो शब्द मिल रहे हैं तो आप इसको आसानी से याद कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 25, सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? झेलम नदी, चिनाब नदी, रावी नदी या व्यास नदी? तो इसका राइट आंसर जो है वह है चिनाब नदी, ठीक। चिनाब नदी जो है तो सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है, ठीक ना। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करें, इसका पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएगा और आपको टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा। आप अच्छे से तैयारी करिए, मन लगा के तैयारी करिए, बुक्स पढ़िए। बिना बुक्स पढ़े वीडियो में मुश्किल पड़ सकता है एग्जाम, तो पहले बुक्स पढ़िए, टॉपिक क्लियर करिए, एमसीक्यू देखिए, फिर मॉडल पेपर देखिए, तो धीरे धीरे तैयारी करना शुरू कर दीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाइए, क्योंकि लेटेस्ट जानकारी हम आपको देते रहेंगे। धन्यवाद।